Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं बहुत ही टेस्टी और इजीली बनने वाली रेसिपी kaju katli बनाने वाली हूँ, जिसे हम बिना गैस चलाए बनाएंगे, जो मार्केट से भी ज़्यादा टेस्टी होगी और सिर्फ 10 मिनट में बनकर रेडी होगी। So let's start. Kaju katli बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 1 cup काजू लिया है, जिसे हम ग्राइंडर में डाल के एक फ़ाइन पाउडर बनाएंगे। इसे ग्राउंड ग्राइंडर में डाल लिया है। अभी इसको हम ग्राइंड करके, ये देखिए पाउडर मैंने बना लिया है। स्मूथ सा पाउडर होना चाहिए, फाइन। इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। और यहाँ पर मैंने 4 टेबल स्पून के अराउंड Milk powder लिया है और 2 टेबल स्पून मैंने Powdered Sugar लिया है। ज़्यादा मीठा नहीं डालेंगे क्योंकि kaju katli बहुत मीठी अच्छी नहीं लगती है। सबको अच्छे से हाथों से मिक्स कर देंगे। ये देखिए हमने अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है। अभी हम इस थोड़ा सा मिल्क डाल के, बहुत ज़रा सा, इसमें 1 2 टेबल स्पून के अराउंड ही मिल्क ऐड होता है, और सारा एक डो बना के रेडी करेंगे। पूड़ी या रोटी के बीच का डो होना चाहिए। ये देखिए बहुत टाइट डो नहीं करना है रेडी, मीडियम डो इसका रेडी कर लिया है। फिर मैंने एक पटा लिया है, उसके ऊपर हम ये बटर पेपर रखेंगे और इसको एक लोई का शेप देते हुए इसको इसके ऊपर रखकर इसको एक पूड़ी की तरह बेल लेंगे। जितना पतला आप करना चाहते हो उतना कर सकते हो। इसको पतला ही बेल लेंगे हम। और इसको कॉर्नर को जो थोड़ा सा क्रैक्स आते हैं उनको बीच बीच में ठीक करते हुए बेलते जाएंगे। ये देखिए मैंने एक पतला सा शेप इसको दे दिया है। अब इसके जो कॉर्नर्स हैं वो अलग कर देंगे हम, और जिस शेप का kaju katli होता है इसको हम डायमंड शेप में कट कर लेंगे। आप जो भी शेप देना चाहते हैं दे सकते हैं। मैं इसको डायमंड शेप कट कर रही हूँ। भी मैंने ये सबके इक्वल पीसेस कर लिए हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगती है फ्रेंड्स, ज़रूर आप इसको ट्राई कीजिएगा। और इसको हम ऐसे डायमंड शेप में कट कर देते हैं। ये देखिए सारे पीसेस मैंने कट कर लिए हैं। अभी हम एक प्लेट में इसको निकाल लेंगे। ये देखिए इतना पतला मैंने रखा है, ये बहुत ही अच्छा बन के रेडी हुआ है। ये मैंने प्लेट में रख लिए हैं और इसको काजू से गार्निश भी कर दिया है। सो थैंक यू फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो please like and share my video and don't forget to subscribe my channel. Thank you, bye bye.